हर साल की तरह इस साल भी भगवान जगन्नाथ की ऐतिहासिक रथ यात्रा निकाली जा रही है, लेकिन कड़ी शर्तों के साथ। सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को कुछ प्रतिबंधों के साथ कोरोना वायरस महामारी के बीच में वार्षिक रथ यात्रा को आयोजित करने की अनुमति दी है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के मुताबिक 500 से अधिक लोगों को रथ खींचने की अनुमति नहीं दी जाएगी। जी हां, रथ यात्रा के दौरान पूरे शहर में सोमवार की रात से ही कर्फ्यू जारी है। इस दौरान लोग अपने घरों में ही रहने वाले हैं। इस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह ने भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा के अवसर पर देशवासियों को शुभकामनाएं दी।
देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV News. साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।